वही सेम properties यहाँ पे है कि जब भी हम दो एलिमेंट्स का क्या करेंगे, इंटरसेक्शन करेंगे, तो चाहे ए से इंटर ए से ए इंटरसेक्शन बी लिख दो चाहिए उसको, और बी इंटरसेक्शन ए लिख दो, बात एक ही है, कोई दिक्कत आने वाली नहीं है वहाँ पे। और इसी प्रकार देखिएगा कि एसोसिएटिव रूल क्या है। एसोसिएटिव रूल में है कि पहले आप दो का इंटरसेक्शन कर लो, बाद में इसका तीसरे के साथ इंटरसेक्शन कर लो, और यहाँ पे भी वही बातें हैं, ठीक है। और इसी में देखिएगा कि थर्ड वाले में देखिएगा कि फाई के इंटरसेक्शन के साथ क्या करने पर फाई तो दोनों में कॉमन हो, यानी कि ए सेट के अंदर भी कॉमन आए और वो फाई हो, तो उसमें क्या करते हैं, वहाँ पे आएगा फाई, ठीक है। इसी में देखिएगा कि यूनियन में क्या करने वाले हैं, यूनियन के साथ ए का इंटरसेक्शन क्या होता है, वो क्या होता है भाई ए, यानी कि यूनियन के साथ ए का intersection law of phi and U इसको बोलते हैं, law and phi and U बोलते हैं। और दूसरा देखिएगा कि यहाँ पे क्या होने वाला है कि ए का खुद के साथ खुद का इंटरसेक्शन क्या आने वाला है, खुद ही आने वाला है, ठीक है। और ये क्या होता है, आइडेम्पोटेंट रूल बोलते हैं इसको, ठीक है। जैसे कि हमने एडिशन में देखा था, उसी प्रकार यहाँ पे भी हम क्या कर सकते हैं, जैसे अगर इंटरसेक्शन में भी क्या हो सकता है आइडेम्पोटेंट, यानी कि दो सेम क्या करते हैं, दो सेम जो भी हैं उनका क्या करेंगे, इंटरसेक्शन करेंगे तो वही आएगा, ठीक है। इसी में देखिएगा कि फिफ्थ वाले में, फिफ्थ वाले में वो है कि दोनों अलग अलग डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ आ गया है यहाँ पे, यानी कि अब इनको बांटने वाला रूल आ गया है कि क्या करते हैं यहाँ पे, पहले हमें क्या करना है कि पहले दो साइड के बीच में यूनियन निकालो और फिर उसका तीसरे के साथ इंटरसेक्शन करने पर जो यहाँ इस साइड में आता है ना, वो ये आता है कि ए इंटरसेक्शन बी कर लो, फिर उसका यूनियन किसके साथ कर लो, ए इंटरसेक्शन सी के साथ। तो आप इस फिफ्थ प्रॉपर्टी, ये तो जो ऊपर वाली प्रॉपर्टी है वो तो सेम है जो हमने यूनियन में सीखी थी वही है। ये जो ज़्यादा जो आपको आएंगी वो आएंगी आपको जब भी हम इसके एक्सरसाइज क्वेश्चन सोल्व करेंगे तो मैं आपको वहाँ पे बताता चलूँगा, ठीक है। यदि एक्सरसाइज में क्वेश्चन है तो, एग्जाम्पल्स तो है नहीं इस पे बेस, ठीक है। तो यहाँ पे देखिएगा कि क्या करते हैं, देखिएगा कि फिफ्थ वाले के लिए, ठीक है, फिफ्थ वाले के देखिएगा कि एक ए सेट ले लो आप, तो वन टू थ्री सेट ले लो, एक बी सेट ले लो जो कि क्या है टू फोर और फाइव है, एक सी सेट ले लो यहाँ पे, यहाँ पे सेवन एट और नाइन है, यहाँ तक ठीक है सब कुछ आपका। तो यहाँ पे सब कुछ ठीक है। तो देखिएगा कि क्या करने वाले हम, तो पहले आप देखिएगा कि हम इसके अकॉर्डिंग चलेंगे भाई, एल एच एस को पकड़ेंगे। एल एच एस में क्या है, ए इंटरसेक्शन है, बी यूनियन सी है, यहाँ तक क्लियर है। तो आप क्या करने वाले हो, पहले हम बी यूनियन सी निकालेंगे यहाँ पे। तो यहाँ से देखिएगा कि क्या आने वाला है कि यहाँ से कि पहले ए तो अपने पास सही है कि बी यूनियन सी क्या आने वाला है, जो दोनों में हो, तो दोनों में कौन कौन से, ये तो सारे में देखिएगा कि कोई तो कॉमन एलिमेंट है नहीं, यहाँ पे सिक्स सेवन नाइन है, ठीक है। तो यानी कि सभी को लिख दो भाई, लाइन से आ जाओ सब, फोर फाइव आ गया, फिर सिक्स सेवन और नाइन आ गया, ये आ गया बी। अब इसका देखिएगा कि इंटरसेक्शन किसके साथ लिखना है, ए के साथ। तो ए अपने पास कौन सा एलिमेंट है भाई, वन है, टू है और थ्री है, जिसका इंटरसेक्शन हमें किसके साथ करना है, टू करना है, फोर करना है, फाइव करना है, सिक्स करना है, सेवन करना है, नाइन करना है। अब देखिएगा कि क्या कोई कॉमन एलिमेंट है इन दोनों में, बस एक एलिमेंट है जो कि टू है। पकड़ में आई बात यहाँ पे, तो टू आया तो यहाँ से कॉमन एलिमेंट आपका क्या आ गया, टू। ठीक है, अब इसका क्या लेते हैं हम, एल एच एस और लेते हैं भाई। ठीक है, इसका क्या लेते हैं, एल एच एस लेते हैं। एल एच एस में देखिएगा कि क्या आने वाला है अपने पास, देखिए तो यहाँ पे है अपने पास ए इंटरसेक्शन बी और यूनियन करना है किसके साथ, ए इंटरसेक्शन सी के साथ। ये देखिएगा कि ये properties आपको एग्जाम्पल के थ्रू ही समझने वाले वाली है, इसको प्रूफ करने की कोई ज़रूरत नहीं है, प्रूफ यहाँ पे आपको पूछेगा भी कोई नहीं। ठीक है, तो यहाँ से देखिएगा कि ए इंटरसेक्शन बी, तो ए इंटरसेक्शन बी है तो पहले हम क्या करेंगे, ए इंटरसेक्शन बी को फाइंड आउट करेंगे। तो आपको पता है भाई ए सेट तो ये लिखा हुआ है, इन दोनों में कॉमन एलिमेंट देखो आप, तो यहाँ से कॉमन एलिमेंट देखोगे तो आपका ओनली टू ही है जो कि कॉमन है, तो यहाँ से डायरेक्ट आप लिखो कि टू। ठीक है, अब देखिएगा कि सेकंड में ए इंटरसेक्शन सी में देखोगे तो क्या कॉमन है, तो ए और सी के अंदर देखोगे तो आपके लिए क्या ही कॉमन है भाई, कि यहाँ पे तो कोई एलिमेंट ही ऐसा नहीं है कि जो आपके लिए कॉमन हो, तो यहाँ पे कॉमन नहीं है तो क्या है भाई, फाई है, कुछ भी नहीं है यहाँ पे कॉमन, तो इसको ऐसे ही लिखेंगे भाई। और यहाँ पे देखिएगा कि अकॉर्डिंग टू जो प्रूफ करना है वो हमें देखिएगा कि टू है और ये कॉमन आया, इसका यूनियन किसके साथ करना है, फाई के साथ। ये प्रॉपर्टी आ गई कि क्या आ गई, कोई भी एलिमेंट हो और उसका यूनियन फाई के साथ करते हैं तो जो आगे का जो एलिमेंट है ना, सॉरी सेट है, वो ही आता है, क्योंकि इससे पहले हमने प्रूव कर, देखिएगा कि यहाँ पे एक प्रॉपर्टी आई थी अपनी रिवास ये रही, कौन सी है भाई, ये कि ए यूनियन फाई, वहाँ पे कोई ना कोई एक सेट था और उसका फाई के साथ यूनियन क्या आ रहा था, वही सेट आ रहा था। और यहाँ पे जस्ट इसका एग्जाम्पल देख लीजिएगा कि यहाँ से क्या आएगा, यहाँ पे ये आया है। ठीक है, तो ये ओनली टू, तो इसका मतलब टू और टू बराबर है, इसका मतलब डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ इस प्रकार से होल्ड होता है।